कोश्चनेर में बहुत सारे कोश्चन दिये वे हैं और हम लोग सेलेक्टिव अप्रोच के साथ जाएंगे कुछ कोश्चन को हम लोग सेलेक्टिवली देखेंगे और बचेवे कोश्चन जो है यह आप घर पे डेली बेसिस के अंदर में सौल कर लेना अगर आज हमने बेसिक्स ऑफ इंकम टैक्स का एक कुश्चन उठाएं लेट से इसके अंदर में साथ कुश्चन होते हैं तो टॉपिक वाइज हम लोग सेलेक्ट कर लेंगे कितने क्या हम लोग को कंप्लीट करना है और बचेवे जो कुश्चन रहेंगे इसको आप घर पे कर आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी कुश्चन अबी सॉल्व हो जाएगा और आपके कंसेप्स भी फटाफट डील हो जाएगे दन मालिक तो चलिए आते हैं फटाफट आप कुश्चन अपन कर लिजे कुश्चनेयर को हम लोगों ने रखावा है ताकि आप लोग आपको दीखेगा, first question deal करते है, Mr. Raj has a total income of 13 lakh in the previous year, comprising of income from property and interest on FD, compute his tax liability assuming his age is 37, 65 and 83, ठीक है sir, assume करते है 13 lakh रुपीज उसकी income है, लेकिन अब यहाँ पर point समझे, इस 13 lakh के अंदर में उन्होंने यह हमें नहीं बताया है, कि हाउस प्रॉपर्टी का कितना और interest on FD कितना, ठीक है, हम यह assume कर रहे हैं कि यह total income दियावा है, यह total income लियावा है, जिसका मतलब यह after deductions and relief if any, यह available है, तो जैसे interest on FD का deduction मिलता है, वो भी मिल चुका होगा, house property से जो standard deduction मिलता है, यह भी मिल चुका होगा, 13 lakh रुपीज इंकम है, इस पर कैसे tax निकालेंगे, चलिए without answer देके 30% plus 1,12,500, would this come to 2,2500, yes or no, check करके बताईए, since income is 13 lakh, सरचार्ज नहीं लगेगा, rebate नहीं मिलेगा, क्या straight 4% says add हो जाएगा, yes, total amount आएगी आपकी 2,10,600, check कर लीजे, फटाफट, कि क्या आपका भी यही जवाब आपके पास दो तरीके, एक यह जो questionnaire में मैंने format देख रखा है, इसमें solve कर लो, या फिर अपन ने जो format बनाया, वो भी बिल्कुल चलेगा, इसमें गहीं कोई problem नहीं है, done मालिक, अगर age 65 हुई तो क्या, 13 lakh में से पहले 10 lakh रुपीज माइनस कर दो, balance पर 30% and इसमें 1 lakh 10,000 add कर दो, total आएगा 2 lakh रुपीज, क्या आपका भी आया है, मुझे जल्दी से बताइएगा, क्या आपका भी 2 lakh रुपीज आया है, अब सर्चार्ज नहीं लगेगा, rebate नहीं लगेगा, सीधा 4% का assess, this amount will come to 2 lakh 8,000 at the same time, if the age is 83, 13 lakh में से अप्टो 10 lakh माइनस कर दीजे, into 30% plus 1 lakh रुपीज, that is 1 lakh 90,000 रुपीज, इसमें 4% add कर दीजे, 197,600, is this done, ये एक normal tax calculation है, आपको बड़े easy तरीके से समझ जाएगा, not a big deal, आईए, question number 2 पे चलते हैं, compute the tax liability of Mr. Raja, age 42, having a total income of 51.50 lakhs, 51.50 lakhs, जैसी ऐसी कोई amount आती है आपको, जहाँ पे सर्चार जाने वाला होता है, आपको हमेशा एक point ध्यान में रखना चीए, और इस point को हम क्या कहेंगे साब, marginal relief, इस point को हमेशा अपने ध्यान में रखना है, specifically जब ये 51 lakh आया, 1 करोड, 1 lakh something आया, 2 करोड something आया, 5 करोड something आया, ऐसे ताइम पे आप हमेशा याद रखेंगे, कि marginal relief कही ना कहीं strike कर सकता है, so compute the tax liability, 51 lakh 50,000 for the assessment year, assuming that his total income comprising of salary income, house property income, interest from saving bank account, एक minute, जब आपको ये सीधे शब्दों में कह दे रहे हैं, total income, तो आपने by default के अंदर में assume कर लेना है, that this amount is after all deduction and relief, if any, yes, also assume Mr. Raja has not opted for 115 BAC, जैसे कि आपको पता है, 115 BAC is a new alternative taxation system for individual, यहाँ पे उनने clear cut लिख के दिया है, कि यह हमें assume करना है क्या, suppose अगर ऐसा problem ना लिख के दे, that he has not opted for 115 BAC, what is your responsibility, आपकी responsibility फिर यह है, कि आप same tax calculation को दो बार solve करेंगे, एक assuming he has opted for 115 BAC, दूसरा assuming he has not opted for 115 BAC, आपको ये करना होगा फिर, यहाँ जब clear cut लिखा है, so let's check, 51,50,000 रुपीज, done, अब कैसे tax निकालेंगे हम लोग, सबसे पहले यह देखते हैं कि 51 LAC पे tax कितना आता है, 51 LAC 50,000 पे tax कितना आता है, इसमें से 10 LAC रुपीज हटा दीजे, balance पे 30% add 1 LAC 12,500, since income exceed 50 LAC 10% का सर्चार्ज भी add कर दीजे, total tax would come to 14 LAC 93,250, अगर हम 51 LAC 50,000 पे tax निकालते हैं, अगर हम 51 LAC 50,000 पे tax निकालते हैं, तो income would come to 14 LAC 93,250, सर्चार्ज add करके, अब हम निकालते हैं, marginal relief के थूँ, marginal relief अगर apply किया जाए तो क्या होता है, we need to calculate the tax up to 50 LACs और add कर देते हम, total income minus 50 LACs, याद आ रहा है आपको, तो चलिए, total income up to 50 LAC, 50 LAC तक का tax कैसे निकालेंगे, 50 LAC minus 10 LAC रूपीज, into 30% plus 1 LAC 12,500, this would come to 13 LAC 12,500, plus additional income पूरी की पूरी जोड दीजे, that is 1 LAC 50,000, this tax would come to 14 LAC 62,500, आस ऐसी को क्या पे करना होगा, जो 51 LAC पे tax आया वो, या जो marginal relief के हिसाब से tax निकला वो, so I think 14 LAC 62,500, अब इसमें क्या करेंगे, क्या हम marginal relief को जोडेंगे, answer is no, tax payable would be lower of A और D, इसमें हम straight away 4% CES add करेंगे, into 4%, 58,500, आपकी tax liability आजाएगी 15 LAC 21,000, done, अब एक चीज हो सकती है, problem में अगर आपको marginal relief separately दिखाना है, तो आप clear cut देख सकते हो, 14,93, 250, माइनस 14,62, 500, Marginal relief आएगा आपका 30,750, Marginal relief आएगा 30,750, alternatively, alternatively, Marginal relief ना दिखा के, आप सीधा final tax liability भी दिखा सकते हो, क्योंकि problem ने हमें marginal relief दिखाने के लिए नहीं कहा है, तो alternatively हम क्या कर सकते हैं, सीधा सीधा tax calculate भी कर सकते हैं, without separately showing marginal relief, yes मालिक, ये एक problem हमने देखा, the concept with marginal relief, question number 3, ये आप कर सकते हैं, ये 1 करोड 2 lakhs है, यानि अगेन यहां पर marginal relief वाला concept आएगा ही, but 1 करोड के उपर, ये आप एक practice कीजे, 4th question के उपर आईए, 4th question 2 करोड के उपर marginal relief वाला concept है, अगर 2 करोड के उपर marginal relief आना है, 2 करोड के उपर marginal relief आना है, तो वो कैसे आएगा, we need to compute the tax up to 2 करोड रुपीज, plus surcharge at the rate of 15%, yes, surcharge at the rate of 15%, plus additional income जो beyond 2 करोड रुपीज होगी, चेक कीजेगा, compute the tax liability of Mr. Deepak, having total income of 2 करोड 2 lakhs, assume that his total income comprises of this income, सबसे पहले 2 करोड 2 lakh पे normal tax निकालो, including surcharge, 2 करोड 2 lakhs, minus 10 lakh into 30% plus 1 lakh 12,500, the tax, check करो, इसमें, since income exceed 2 करो, 25% का surcharge अड़ हो जाएगा, your total tax would come to 73,40,625, yes, I guess मैंने surcharge बोलते होग 15% बोला, बरबर, अब आपका tax आ रहा है, 73,40,625, अब marginal relief के हिसाब से निकालेंगे, तो हम कैसे निकालेंगे, tax up to 2 करोड, अगर tax up to 2 करोड निकल रहा है, तो surcharge फिर 15% होगा, everybody, 1 करोड से 2 करोड तक का 15% ही होगा, plus total income minus 2 करोड, so check किजिएगा, सिर्फ 2 करोड पर tax निकालिए, calculator पर लीजए 2 करोड, minus 10 lakh into 30%, add 15%, does this comes to 66,084,375, please check, यहाँ पर surcharge, 1 करोड से लेके, 2 करोड तक का surcharge लगाया गया, because income not exceeding 2 करोड, हम यह assume कर रहा है, but ever, इसमें 2 lakh रुपए, as it is add कर दो, tax would come to 68,084,375, tax क्या payable है, दोनों में से जो भी lower रहा, वो आपका tax payable हो जाएगा, obviously your tax payable would come to, 68,084,375, इसमें सर्चाज फिर से add करने की ज़राद, नहीं है, 68,084,375 into 4%, straight away आपने सेश add कर दिया, final tax liability would come to, 71,59,750, ये जान मुझे के questionnaire में ऐसे problem डाले हैं, ताकि आपको marginal relief वाले concept पे इतना ज़्यादा issue ना है, चाहे वो 50 lakh का हो, 1 करोड का हो, 2 करोड का हो, या 5 करोड का हो, आप देखोगे, next problem 5 करोड रुपीज के उपर होगा, question number 5, 5 करोड रुपीज के उपर होगा, या आप homework कीएंगे, question number 6, companies के case में marginal relief की बात करता है, so check कीज़ेगा, question number 6, compute the marginal relief available to X limited, आप question देखे कितने selective डाले हैं, इससे आपका एक और concept clear हुआ, क्या companies को भी marginal relief मिलता है, जवाब है, हर assessi को marginal relief मिलता है, including foreign companies, compute the marginal relief available to X limited, a domestic company, assuming that the total income is 1 करोड 1 lakh रुपीज, for the assessment year, and total income does not include any income in the nature of capital gain, assume that the company has not exercised 115 BAA or 115 BAB, the gross receipt of the company in the previous year is 402 करोड रुपीज, अब बताईए, previous year में, आपने amendment lecture पूरे देखे हैं, ध्यान से सुनिएगा, previous year 18-19 में, turnover does not exceed 400 करोड रुपीज, तो सर्चाज, sorry, tax rate कितना होता है, 25%, here turnover exceed 400 करोड, here turnover exceed 400 करोड, tax rate कितना होगा, बताऊँ मुझे जल्दी से, tax rate कितना होगा, 30%, बिल्कुल सही जवाब, because turnover exceed 400 करोड, 30% would be the tax rate, अब 1 करोड 1 लाक है, तो सर्चाज effect तो आए गई, because income exceed 1 करोड रुपीज, सर्चार्ज is 7%, क्या तुम्हें याद है, तो सबसे पहले, normal तरीके से tax निका लिए, company की income, 1 करोड 1 लाक रुपीज, इस पे 30% plus 7%, आपका total tax आता है, 32,42,100, so tax payable, as computed by 32.1% would be 32,42,100, however, अगर marginal relief apply किया जाए, तो we need to calculate tax up to 1 करोड, plus additional income add कर देना है, 1 करोड रुपीज into 30%, that is 30,00,000, plus 1,00,000, जितना भी आपने earn किया है, उसे directly क्या कर दीजे, add कर दीजे, however, the tax, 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 SEC की बात नहीं कर रहे, tax cannot exceed 31,00, that is 30,00,000 on 1 करोड, plus 1,00,000 being the total income exceeding 1 करोड, therefore, tax payable on 1 करोड 1,00,000 would be 31,00,000 and marginal relief would be 1,00,42,100,000, यहाँ पे लिखिये, add HEC separately, HEC add होगा 31,00,000 में, और अगदान नहीं dareुचर ही चेमिया पहाँ प्लिटीः, do not Malik, 그럼, again question number 7 which is based on similar grounds solve it on your home last question Mr. Sanjay, age 30 years has total income 4,50,000 comprising of salary and bank deposit compute the tax liability I think this is a very simple question which talks about rebate 4,50,000 minus 2,50,000 into 5% 10,000 would be the tax इसमें से 10,000 straight rebate minus हो जाएगा tax liability would be nil game over ये था आपके chapter number 1 का बोलो मालिक questionnaire साथ साथ में कुछ questions solve कर दिये 3 questions out of 8 3 questions are your homework जिसको आप solve कर दिजे और अगर कुछ doubt होगा उनमे या आप कहीं कुछ mistake notice करते हैं क्योंकि हो सकता है if any तो आप इस number पर message कर दिजे मैं पूरी कोशिश तो वैसे की गई इसके अंदर में कहीं कुछ हो नहीं सकता but it's all about human error कुछ अगर है तो प्लीज मुझे बता दिजेगा game over काई ही काई हुआ एंदर और झाप इसके बतका एंदर आप धट्टी मुझे बतका अचस्यों के कहीं याजर प्लीज एंदर